दोस्तो जरा होश्यार होकर बैठें क्योंकि आज ओट बहार के नीचे आने वाला है आज हम आपके ही साथी दर्शक श्री कुशल टेलर के सुझाव पर आप लोगों में जितने हिम्मत वाले और खत्रों के खिलाडी हैं जो कहते हैं हम किसी से कम लहीं उनके लिए ऐसी जगहों के बारे में वीडियो बना कर लाएं हैं जिन को देख कर जहां कमजूर दिल वालों की दिल बैठ जाएंगे वही जो जिन्दगी की चुनोदियों का सामना करने और दिल दहला देने वाले कारणामों को बाए हाथ का खिल समचते हैं वो बेचैन हो जाएंगे कि कब मौका मिले और कब वो इन जगाओं को स्वेम जाकर देखें लेकिन इसके साथ ही हम अपने उन दर्शकों को भी निराश नहीं करेंगे जो कम उम्र या ज्यादा उम्र की वजह से इन जगहों पर नहीं पहुँच सकते आप ठीक पकड़े हैं बच्चों और बूडों का भी हमने पूरा ख्याल रखा है उन्हें अवश्य साथ ले जाएगा घूमने का असली मज़ा तो सब के साथ आता है तो चली अपनी यात्रा प्रारंभ करते हैं एक अंडमान की स्कूबा डाइविंग अंडमान में पोर्ट ब्लेर पहुचने के दो दरीके हैं हर बड़े शहर से हवाई जहाज से और अगर आप समुदरी यात्रा का भी आनंद उठाना चाहते हैं तो कॉलकाता, वाइजएक या चिन्नाई से जहाज दुवारा अंडमान की हैव लॉक, किलिंग या पैसेज किसी भी आइलेंड पर स्कूबा डाइविंग के रोमांच का अनंद उठाईए और देखिए कोरल रीस हाँ, जरा स्कॉर्पियन फिश, शार्क और ऑक्टुपस से बच कर रहेगा वैसे घवराईए नहीं, आपकी सुरक्षा का पूरा इंतसाम किया जाता है और एक रास की बात बता दें हनीमून के लिए ये बहुत बढ़िया जगहा है लेकिन जाईए जन्वरी और मई के बीच ही रिशिकेश में वाइट वाटर रिवर राफ्टेंग रिशिकेश रिवर राफ्टेंग के दिवानों की जगहा है यहाँ आप लोगों को राफ्टेंग करते देख सकते हैं गंगा का पवित्रे जल, चटानों से टकराने से पैदा होने वाला सफेध फैन हर पलुटती गिरती राफ्ट का खत्रा हेमाले की हरी भरी पहाणियां और वादियां एक ऐसा महौल पैदा करते हैं कि लगता है कि धरती पर अगर कहीं स्वर्ग है तो यहीं है, यहीं है, यहीं है लेकिन एक बात का ध्यान रहे कि बिना किसी एक्सपोर्ट के खुद राफ्टेंग के हिम्बत ना करें हम नहीं चाते कि आप वक्त से पहले ही असली स्वर्ग में पहुँच जाएं रिशिकेश तो आप कहीं से भी पहुँच सकते हैं, बस बरसात के वक्त ना जाएं उत्राघंड के जिम कॉर्वेट पार्क में रोमाश तो खूब है लेकिन ऐसा कोई खत्रा नहीं है सो अक्टूबर से जून के बीच सब परिवार और खास कर बच्चों के साथ अवश्य जाईए और पूरी सुरक्षा के बीच खुली जीप में, खुले में घूमते, खतरनाक जानवरों के बीच घूमिए इससे बच्चों के मन का डर भी दूर होगा और उन्हें सीख मिलेगी कि यदि पेट भरा हो और उन्हें छेडा ना जाए तो ये जानवर आपकी तरफ ध्यान भी नहीं देते इस बार का एरिया इतना बड़ा है कि यहां बिहार, यूपी या उत्राखंड जहां से आपको सुविधा हो पहुँचा जा सकता है चार, लद्दाक में चाधर ट्रेक जन्वरी फर्वरी में जब दिन का तापमान माइनस 5 से माइनस 15 और रात का तापमान माइनस 20 से माइनस 30 डिगरी तक गिर जाता है तब लद्दाक में 11,000 फीट की उचाई पर स्थित जन्सकार नदी जम जाती है और तैयार हो जाता है दुनिया का सबसे मुश्किल और सुन्दर 62 किलो मीटर लंबा चाधर ट्रेक और जिस इनसान ने चांद पर चल कर दिखा दिया जिसने सारे पहाड और साथ समंदर पार कर लिये और ताकतवर नदियों को बांध दिया उस पर पैदल चल कर आदमी की हिम्मत और ताकत का सबूत पेश करता है आप भी अगर जा सकते हैं तो अवश्य जाईए आपका आत्मविश्वास सौग उना बढ़ जाएगा दोस्तो अगर आपको मोटर बाइक चलाने का नशा है तो आपको इस ट्रेक पर सफर करने में जिन्दगी का मज़ा आ जाएगा समुद्र से 11,500,000 फीट उपर बनी हुई इस क्यूपसूरत सड़क की लंबाई करीब 500 किलोमीटर है बरफ से ढखे पहाडों के बीच, जीलों के किनारों, पिकने का मज़ा, प्राकृतिक सौंदर्रे, ठंडी हवा और खाली सड़क पर मनमानी रफ्तार का रोमांच आपको ऐसा अनुभव देंगे जिसे आप जिन्दगी भर भूल नहीं सकेंगे यहाँ आने का समय जुलाई से सितंबर तक का है सो कर लीजिए अपनी बाइक तैयार और इस जुलाई में कर ही डालिए ये सफर दोस्तो हमें मालूम है कि आप मेंसे बहुत से दर्शक स्कीन के शौकीन होंगे और इस फिराक में रहते होंगे कि कब मौका मिले और किसी अच्छी सी जगह स्कीन करने निकल पने तो ऐसे लोगों को हम सजेस्ट करेंगे धर्ती के स्वर्ग कश्मीर में गुलमर्ग जो की श्रीनगर एयरपोर्ट से केवल 50 किलोमेटर दूर है स्कीन पॉइंट 4000 मीटर की उचाई पर है जहां पहुचने के लिए गंडोला सर्विस उपलब्ध है और स्कीन के लिए अंगिनत अलपाइन्स, शूट्स, कॉनिकल्स और ग्लेशियर्स उपलब्ध है सो इस साल एप्रिल से दिसंबर के बीच अपना स्कीन किट पैक कीजिए और चल दीजे गुलमर्ग की ओर हमारे बहुत से दर्शकों ने हवाई यात्रा की होगी लेकिन कभी हौट एर बैलून में नहीं बैठे होंगे तो इसी साल नवंबर से जून के बीच पहुँचाए राजिस्थान की राजधानी जैपूर और लीजे हौट एर बैलूनिंग का मज़ा जब बैलून उपर हवा में केवल हवा के साहरे भटकता है तब जो रोमाच होता है और जैपूर शहर आसपास फैली अरावली की पहाडियां और रेगिस्तान एक ऐसा नजारा पेश करते हैं कि जो की बैलूनिंग के अलावा संभव ही नहीं है फिर इसको आप सब परिवार इंजोई कर सकते हैं क्योंकि ये रोमाचक तो है लेकिन खतरनाक नहीं है आठ गोवा में सर्फिंग दोस्तों बनाना सर्फिंग का बोड केले की शकल का होता है जिस वजह से इसको ये ना मिला है जिन्हें पानी के ओर खास तोर से सी स्पोर्ट्स में मज़ा आता है उन्हें इसका मज़ा जरूर ही उठाना चाहिए गोवा के शांध बीच और नीले पानी में जब किनारे से टकरा कर लोटती हुई लहरे पर बोड उठता है तो सफर का जो आनंद और जो रुमाँच का अन्भव होता है उसका सिर्फ अन्भव किया जा सकता है बया नहीं सो बरसात का मौसम छोड़ कर कभी भी घुआ जाईए और बनाना सर्फिंग का मज़ा लीजिए दोस्तो चलिए हम आपको सबसे खतरनाक स्काई डाइविंग के गड़ मैसूर ले चलते हैं सकाई ड्राइविंग में छोटे ट्रेनर हवाई जहाज से 6,000 से 10,000 फीट की उचाई से पैरशूट के सहारे कूदा जाता है अब ये कोई ऐसा काम तो है नहीं कि बिना तैरना सीखे कोई पानी में कूद पड़े सो वहाँ पूरा इंतजाम है और पहले आपको ट्रेनिंग दी जाती है तब आपको कूदना सिखाया जाता है इसलिए है तो खतरनाक लेकिन एक बार सीख जाने पर ये दुनिया का सबसे रोमांचक कारनामा भी है दस अगवाड़ा नदी में काय किंग दोस्तो अगर आप गोवागूने जाते हैं और काय किंग नहीं करते हैं तो समझे कि आपकी ट्रिप अधूरी रह गई इसके लिए अक्टूबर से मई के बीच में आपको अगवाड़ा भी जाना होगा जो की डबलम इंटरनाशनल एरपोर्ट से केवल 30 किलोमीटर की दूरी पर स्थित है काय किंग में आप एक छोटी सी टोंगी में नदी के शांध पानी में अकेले ही घूम घूम कर किनारों की घूपसूरती का और खुद नाव चलाने का मजा ले सकते हैं दोस्तो आज यहीं तक अब हम आप से इस आशा के साथ विदा लेते हैं कि आपको हमारी आज की ये पेश का जरूर पसंद आई होगी है ना अपने कमेंट जरूर भेजें तभी तो हम आपको इस प्रोग्रम द्वारा बहतर सेवा दे पाएंगे और इस चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलिए नो चलिए जैए